Hello traders and welcome to the studio members. 2024 आ गया है, देखते ही देखते भी चैनल हम अपना स्क्रॉल कर रहे थे और एक साल पहले हमने एक वीडियो अपलोड किया था, मदर कैंडल के ऊपर था, तो कुछ चीज़ें हम उसके ऊपर बता रहे थे। वो वीडियो अपलोड करने से पहले उसका थंबनेल बनाने पर बहुत सरदर्दी हो रही थी, बन नहीं पा रहा था जैसा हम चाह रहे थे, तो बहुत देर तक उसके अंदर हम लगे रहे थे, तब जा कर के लास्ट में फिर वो कुछ रिजल्ट्स आए थे। ऐसा लग रहा था कि अभी वो कल ही की तो बात है। समय इतनी स्पीड से भागता है, जब समय निकल चुका होता है तब पता चलता है कितना सारा समय हमने वेस्ट किया या किसी एक प्रोजेक्ट में लगाया। आज के इस वीडियो में हम लोग यही देखेंगे एक प्लान क्या रहना चाहिए और एसी का जो ट्रेड हमने किया था इस एसीसी के ट्रेड को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखिए जैसे एक सपोर्ट लाइन बनी थी, अब इस सपोर्ट के साथ साथ अब वॉल्यूम्स पर गौर करना, वॉल्यूम्स ने एक डिक्रीजिंग फॉर्म किया है, मतलब कि फॉलिंग पैटर्न एक दो और ये तीन। आज हमें अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करना है, मतलब कि हमें बाइंग करनी है। डेली टाइम फ्रेम पर अपना एक सपोर्ट निकालना है। ट्रेंड आज का आइडेंटिफाइड है कि हमें सिर्फ बाइंग करनी है, ट्रेड लगा करके हमें छोड़ देना है। अब तो ब्रोकर ने बाहर निकाला था हमको क्योंकि हम लास्ट तक उसको होल्ड करने वाले थे। ट्रेड बुक अपने ओपन करेंगे, सो इस पर ऊपर जाते हैं, क्वान्टिटीज़ वगैरह कैसे कह रही थी, ये सारी चीज़ें देखने के बाद में फिर हम लोग अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कुछ क्वेश्चन रहते हैं उसको कमेंट कर दीजिएगा। सो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले ऑर्डर या पोजीशन बुक ओपन करते हैं। पोजीशन बुक में देखिए ओवरऑल जो अपना आज का प्रॉफिट है टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का अराउंड का प्रॉफिट है और एक हमें और भी ज़्यादा प्रॉफिट दिखा था बट हम हमने एग्जिट नहीं की थी। सो इसको एक बार फिर से रिफ़्रेश कर लेते हैं। एग्जिट नहीं करने के पीछे का रीज़न यह था, हमें ऐसा लग रहा था कि प्राइस जो आज का हाई लगा है ना, ये हाई भी ब्रेक ओवर अच्छा मूव हमें देखने को मिलेगा, तो इस एक्सपेक्टेशंस में हम थे। हालांकि कुछ बहुत बड़ा वो नहीं हुआ है, टेन थाउजेंड का प्रॉफिट है विच इज़ इनफ, अच्छा प्रॉफिट है इंटरडे के अकॉर्डिंग। थ्री थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क है, वन टू थ्री से ज़्यादा हमको मिला। ऑर्डर बुक में आप देखोगे तो करीब तीन सौ तीन सौ तिरसठ क्वान्टिटीज़ लगी, थ्री सिक्सटी थ्री क्वान्टिटी के साथ में ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया था। तेईस सौ तेईस सौ दो रुपये पर हमें अपनी एंट्री मिली थी। तेईस सौ एक रुपये साठ पैसे पर हमने कोशिश की थी क्योंकि ऑर्डर जो हमने लगाया था वो तेईस सौ एक रुपये साठ पैसे पर लगाया था। एग्जैक्ट दस बजकर तीस मिनट की कैंडल का हमारा हाई था। इसको भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। और स्टॉप लॉस जो था डे लो का स्टॉप लॉस लगा दिया था, अभी उससे इसके ऊपर हम लोग आएंगे। तो कल का जो ट्रेडिंग सेशन का लो था वो हमारा आज का स्टॉप लॉस था। तो यहाँ पर ओवरऑल जो हमारा प्रॉफिट है टेन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट है। अभी हम लोग देखेंगे चल के कि क्या ओवरऑल हमारी एनालिसिस रही थी, किस तरह से हमने ट्रेड ये एग्जीक्यूट किया था, एंड इसके बाद में जो अपना मेन टॉपिक है हम लोग trading plan के ऊपर एक फोकस करेंगे, एक डीप डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और जो भी चीज़ें हम बताएंगे थोड़ी बहुत रिसर्च करके या कुछ हमने प्रेजेंटेशंस अपनी बनाई है, एक स्क्रीनशॉट बनाया हुआ है, तो उस स्क्रीनशॉट में बहुत सारी चीज़ें हैं, उसको एक एक करके समझना। और अगर आप लिख लोगे, नोट करके रख लोगे ना, तो trading plan बनाने में आपकी वो बहुत मदद करेंगे। या तो वो वीकली का trading plan हो या मंथ का trading plan हो, या आप क्वार्टरली कर ले लो या हाफ एन ईयर कर लो या फुल ईयर। हम जो भी प्लान अभी आपको बताएंगे ना, थोड़े थोड़े से शुरुआत करना, या यूँ नहीं कह सकते कि पूरा दो हज़ार चौबीस का प्लान है, लेकिन एक एक स्टेप में लेकर के चलना है। पहले प्रयास ये करना कि कम से कम एक महीने तक इस प्लान को आप एग्जीक्यूट करो। स्ट्रेटजीज आपकी रहेंगी, क्या ट्रेड करना है ये सब आप ही तय करोगे, लेकिन पूरे साल हमें सिर्फ यही करना है, क्योंकि एक बड़ा टारगेट लेकर के चलेंगे तो हो सकता है बीच में ब्रेक हो जाए। तो पहले एक महीने का लेकर के चलना है कि एक महीने तक कम से कम हमें ये करना ही है। उसके बाद में फिर नेक्स्ट मंथ, फिर नेक्स्ट मंथ, क्योंकि ऐसी चीज़ें आप किसी भी मार्केट को कुछ भी कितनी भी क्वांटिटी के साथ में कैसे भी ट्रेड करो, ये प्लान्स बहुत मदद करेंगे और एक हद में आपको रखेंगे, आपको रूल और रेगुलेशंस में रखेंगे। अगर इसके अकॉर्डिंग चलोगे तो कोई बहुत बड़ा ब्लंडर नहीं होगा। ये खासियत है। एक रूल अपने लिए हमें सेट ही करना पड़ेगा। एक पूरा बंडल हमें चाहिए होता है, खाका तैयार कर लेना है कि हमें काम करना किस तरह से है, क्योंकि यहाँ पर सारी चीज़ें अपने अंडर में, अपने कंट्रोल में है। हम जितनी भी चाहें क्वांटिटीज़ लगा सकते हैं अपनी कैपिटल के अकॉर्डिंग, कहीं पर भी एंट्री ले सकते हैं, कैसे भी एंट्री ले सकते हैं। तो हमारा हमारे ऊपर कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। मोरल ऑफ द स्टोरी, ये बहुत ज़रूरी प्लान्स है, तो कोशिश करना कि इसे आप आगे की तरफ लेकर के जाओ और इसके अकॉर्डिंग ही काम करो। जैसे एसीसी है, अब करने को तो हम कोई भी स्टॉक उठा करके ट्रेड कर सकते थे, लेकिन हमें चाहिए हमारा एक सेटअप, हमें चाहिए कि किस तरह से हम काम करते हैं, हमारी स्ट्रेटजीज़ क्या हैं, हम किस तरह के प्राइस एक्शन के ऊपर ज़्यादा कंफर्टेबल अपने आप को महसूस कर पाते हैं, हम उस सिस्टम पर काम करेंगे। आज का आप देखोगे कि यहाँ पर फॉलिंग पैटर्न बना है। फॉलिंग पैटर्न आप लोगों को पता ही है, काफ़ी वीडियो में हम बता चुके हैं कि जैसे ये वॉल्यूम है, सेम कलर की वॉल्यूम गिरते हुए क्रम में होती है तीन बार, और नेक्स्ट डे हमें क्या करना होता है, जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में हम ट्रेड करते हैं। वॉल्यूम्स नीचे की तरफ आई तो अगले दिन फिर हम बाई करेंगे। इस तरह से फॉलिंग पैटर्न का यूज़ किया जाता है। कहने का मतलब कि एक सिस्टम होता है, कैसे भी हम काम करेंगे। अब एक रूल, नेक्स्ट रूल क्या है कि जब हम लोग इस तरह से अपने लेवल्स निकाल लेते हैं, हमें करना क्या है, ट्रेंड आइडेंटिफाइड है, अब हमें चाहिए होता है हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन कि हमें ट्रेड एक्चुअली करना कहाँ पर है ये तो पता हो, कहीं पर भी तो ट्रेड कर नहीं देंगे। अब जैसे यहाँ पर जो मेरी मास्टर कैंडल है वो है सेंटर वाली कैंडल का जस्ट लो पॉइंट, ये स्टॉक टू स्टॉक डिपेंड करता है। अब हमें एग्जीक्यूशन सेंटर वाली कैंडल के जस्ट लो से करना है। लोअर टाइम फ्रेम पर आओ, अपने एंट्री के कंफर्मेशंस लो और ट्रेड एग्जीक्यूट करो। एक्चुअली जो हमारा अपना टारगेट था कि हमें निकलना जहाँ पर था वो आप यहाँ पर देखो डेली टाइम फ्रेम पर एक ब्लैक कैंडल ये वाली दिख रही है आपको, इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई पर हमें निकलना था इस एक जगह पर। लेकिन जिस तरह से प्राइस ने यहाँ पर हाई लगाया, अब यह चीज़ आपको लोअर टाइम फ्रेम पर पता चलेगी। यहाँ पर ये एक हाई लगा और यही हमारा डे हाई था। हाई वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर एक अच्छा स्विंग बना। अगर ये हाई मार्केट ब्रेक कर देती ना तो हमें इसके ऊपर करीब 0.5 या 0.6 परसेंट का मूव और मिल जाता। हालांकि हम बाहर नहीं निकले, हमें ब्रोकर ने ही बाहर निकाला है।
तो ये हमारा एक्चुअल टारगेट था जो हमें रिसीव हुआ, जो हमें मिला। चाहते तो हम यहाँ से निकल सकते थे, बट एक्सपेक्टेशंस और थी कि प्राइस को और ऊपर की तरफ जाना चाहिए। हालांकि हाई लगा, प्राइस फिर वहीं से हमारा नीचे की तरफ आ गया, कोई बात नहीं। अभी एंट्री के लिए हमने क्या किया कि जैसे ही दस बजकर तीस मिनट की कैंडल ने हमारे सपोर्ट पर, याद रखिएगा डेली टाइम फ्रेम पर जो अपना पॉइंट ऑफ एक्शन हम निकालेंगे, हमें वहीं से अपनी एंट्री लेनी है, ये रूल्स हैं। अब यहाँ पर जैसे ही प्राइस ने अप साइड की तरफ अपनी क्लोजिंग दी, हमें हमारी एंट्री से कंफर्मेशंस मिले। जब क्लोजिंग की हमने यहाँ पर अपनी एंट्री ले ली। स्टॉप लॉस अभी हमने बताई आपको कि इस स्विंग के नीचे जस्ट हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा दिए थे। तो ये ओवरऑल एनालिसिस थे, कोई हार्ड एनालिसिस नहीं है, लेकिन एक सेटिस्फेक्शन रहता है। एक, एक सेफ साइड में हम लोग क्या करते हैं ना, हमें क्या मालूम था कि आज की ये वाली कैंडल हमारी बॉटम बन जाएगी, हमें तो नहीं मालूम। हमने क्या किया, डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग हमें बाई करना है, किस लेवल से बाई करना है वो भी हमें पता है, हमें बाइंग कहाँ से करनी है ये भी पता है, क्योंकि प्रीवियस टू प्रीवियस डे के लो की रेंज के अंदर जैसे ही मार्केट गई हमने यहाँ पर अपने फॉर्मेशंस देखी। अब यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स भी लगातार इंक्रीज हो रही है, ये कैंडल बनी। अब देखिए प्राइस ने अपना लेवल नहीं ब्रेक किया ऊपर की तरफ, बट यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं। यहाँ पर धीरे धीरे करके वॉल्यूम्स के साथ में प्राइस ने ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिखा दिया। रेंज के अंदर मार्केट रुकी हुई है और यहाँ पर एक प्रॉपर कंफर्मेशन हमें मिल रहा है। आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, कुछ ना कुछ मार्केट से ले करके ही बाहर निकलोगे। लेकिन इसके अपोजिट आप ऑप्शन करो, आप फ्यूचर करो, आप कोई भी अदर सेगमेंट जा कर के काम करो ना, आपको इस तरह का सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा। ऑप्शन भी अगर आपको करना है ना तो आप इस तरह के एनालिसिस करने के बावजूद आपको हो सकता है ऐसे रिजल्ट्स ना मिल ना मिले। बहुत सारा पेशेंस चाहिए होता है, बहुत सारी प्रैक्टिस चाहिए होती है, बहुत सारी प्रैक्टिस चाहिए। इसलिए सबसे कम में, कम पैसों में आपको बहुत अच्छी नॉलेज देती है ये इक्विटी। तो जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा समय इक्विटी पर आप बिताओ, ज़्यादा से ज़्यादा इसको प्रैक्टिस करो, यहीं पर आपको प्राइस एक्शन है वो सीखने को मिलेगा। बाकी ऑप्शन में सिवाय लॉस के और कुछ नहीं होता। आप चाहे जितना एक लॉट के साथ में, दो लॉट, तीन लॉट, चार लॉट, आपको लगता है ना बहुत कम, आप एक लॉट के साथ काम करोगे, आप एक लॉट के साथ भी काम करोगे, लॉस कम नहीं होते हैं। हज़ार रुपये का लॉस एक दिन में होता है अगर आप एक लॉट के साथ भी काम करो। बीस दिन भी अगर हम मान लेते हैं कि एक महीने में आपने बीस दिन ट्रेड किया तो बीस हज़ार रुपये का लॉस एक दिन का रिस्क आप लेकर के चल रहे हो, एक महीने का रिस्क आप बीस हज़ार का लेकर के चल रहे हो। तो अगर आपकी इनकम पाँच गुना है जितना आप रिस्क ले रहे हो पूरे महीने में, अगर उससे पाँच गुना आपकी इनकम है तो, तो फिर आप बीस हज़ार रुपये लो। मतलब आपकी एक लाख रुपये अगर सैलरी है या एक लाख रुपये की इनकम है तो फिर आप, तो फिर आप बीस हज़ार रुपये पर मंथ की अपनी लगा सकते हो कि उतना हम रिस्क लेंगे। और अगर ऐसा नहीं है तो अपने पैर पर आप खुद ही कुल्हाड़ी मार रहे हो, और ये बात हमसे बेहतर आप समझ पा रहे होगे। तो जितना हो सके प्रैक्टिस इक्विटी पर करो, प्राइस एक्शन सीखो, वॉल्यूम्स पढ़ो, इसके अकॉर्डिंग आगे की तरफ बढ़ोगे ना तो बहुत कुछ आपको रिसीव होगा, सीखने को मिलेगा। जिस तरह से अदर टॉपिक्स को हम कवर करते हैं वैसे ही हम इसे भी कवर करेंगे। सिर्फ ऊपरी सतह नहीं होगी कि ये रहा trading plan, इस तरह से टाइम फ्रेम लगा लेना, ये मार्केट ऑप्शन, ये एंट्री स्टॉप लॉस, सिर्फ यही नहीं, एक एक चीज़ समझेंगे। पहली चीज़ तो what is trading plan and why is it important. हालांकि आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों को मालूम ही होगा, एक मोटा-मोटा अंदाज़ा होगा, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा होता है कि हमें चीज़ें मालूम भी होती हैं, लेकिन किसी भी चीज़ का आपको मालूम होना और उसकी इम्पोर्टेंस का पता होना, इन दोनों ही बातों में फ़र्क होता है। हमें भी पता है कि ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करना मैंडेटरी है, हमसे ही नहीं होता हर बार, कई बार हम नहीं मेंटेन कर पाते अपना, लेकिन वो ज़रूरी है, वो करना है। इसी तरह से trading plan ज़रूरी है, होने चाहिए, लेकिन कईयों के पास नहीं होते, ज़्यादातर के पास नहीं होते। जिनके पास हैं भी हो सकता है उन्होंने वो बनाया ना हो, ये सोच करके कि हम ये trading plan बना रहे हैं, हम इसके अकॉर्डिंग ही काम करेंगे। हालांकि सबकॉन्शियसली उनका वो प्लान बन जाता है। जैसे हम अगर हमारे पास कोई trading plan है तो trading plan बनाने से पहले हमने नहीं सोचा कि ये मेरा trading plan है, उसके अकॉर्डिंग ही हम काम करेंगे। काम करते करते, गलतियां करते करते, उन्हें सुधारते हुए अब जब हम देखते हैं पीछे मुड़ करके तो हमें समझ में आता है कि हाँ, अब हमारे पास एक trading plan था और हम कहीं ना कहीं एक trading plan का ही यूज़ करते हुए अपना काम कर रहे थे। मॉरल ऑफ द स्टोरी कि या तो हम जानबूझ करके प्लान बनाएं या फिर सबकॉन्शियसली वो प्लान हमारे दिमाग में होना चाहिए। हम जिस प्लान के ऊपर काम करें तो वो सबकॉन्शियसली वाला वो बहुत दिनों में बन पाता है, बहुत दिनों में। उसमें भी अगर आप मार्केट में रुके रहे, ज़रूरी है कि हम उसके लिए पहले से तैयारी करें, पहले से ये प्लान तैयार होता। मे बी अगर हम ये कहें कि ये प्लान अगर मेरे पास पहले से तैयार होता तो बहुत सारी गलतियाँ हम करने से रुक सकते थे, बहुत सारी चीज़ें जो अभी मेरी कंट्रोल हुई वो कई दिन पहले ही कंट्रोल हो चुकी होती। तो ये एक इम्पॉर्टेंस होती है trading plan की, आपको एक वे देता है, इस दिशा से होते हुए आपको एक पॉइंट तक पहुंचना है। ये रोड मैप होता है, इसे होना ही चाहिए हर एक ट्रेडर के पास में। पहली चीज़, a trading plan is a template that details all the process you need to trade successfully. इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने की जरूरत है। A trading plan is a template, एक टेम्पलेट होगी दैट डिटेल्स, आप जैसे भी काम करो एक एक पॉइंट की उसके अंदर डिटेल्स होगी, प्रोसेस होगा, यू नीड, जिसकी कि आपको ज़रूरत पड़ेगी एक ट्रेड को एज अ सक्सेसफुल ट्रेड में कन्वर्ट करने के लिए या फिर एक सक्सेसफुल ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए उन सभी डिटेल्स की उस टेम्पलेट की आपको ज़रूरत पड़ेगी। Second thing, what's the difference between trading plan and a trading system? A trading system covers, अच्छा इन दोनों में बड़ा फर्क होगा। Trading system covers the rules used to enter and exit trades like entry और exit, target, stop loss, stock selection, trend identification, support, resistance, जितनी भी चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं, रिवर्सल्स, कॉन्टिन्यूएशन, स्मार्ट मनी में आ जाओ, बॉस, चौक, जितने भी आपके एलिमेंट्स हो गए वो ट्रेडिंग के सिस्टम में आ जाते हैं। Trading system covers the rules used to enter and exit trades. A trading plan contains the system but covers more. System के बावजूद यहाँ पर इससे ज़्यादा चीज़ें होती हैं जो कि आपके ओवरऑल ट्रेडिंग सेगमेंट को मजबूत करती हैं। जैसे कि हमें कितने ट्रेड करने हैं, हमें रिस्क कितना लेना है, हमारे रूल्स और रेगुलेशंस क्या रहेंगे, डेली टाइम फ्रेम पर कुछ चीज़ें हमें फिक्स करनी होती हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है ना, जैसे देखिए रिस्क मैनेजमेंट क्या रहेगा, कंडीशंस क्या रहेंगी, ये टेक्निकल से हट करके पूरे ओवरऑल सिस्टम को आपको फिक्स करके देता है। Every profession with complex repeating task, कोई भी प्रोफेशन हो वहाँ पर टास्क रिपीट किए जाते हैं। किसी भी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन को हैंडल करें, कोई भी किसी भी तरह की सिचुएशन हो, टास्क कुछ होते हैं जो कि रिपीटेड होते हैं, उन्हें रिपीट ही किया जाता है। फ्रॉम सर्जन्स टू पायलट्स, आप सर्जरी से लेकर के या जो हवाई जहाज उड़ा रहा है, जो पायलट है वहाँ तक कोई भी प्रोफेशन हो, release on a decision making framework and checklist. Pilot है ना, उन, उनकी सारी चेकलिस्ट होती है। मूवीज़ वगैरह में आप देखते हो, एक तरफ आपका को पायलट बैठा होता है और एक तरफ पायलट, आपका को पायलट बोलता है कि चेक चेक, ये चेक, वो, मतलब सारी चीज़ें चेक्ड होती हैं। तो उनके पास अपना एक फ्रेमवर्क होता है। तो decision making framework and checklist to navigate, and of course each patient and doctor meets and every weather conditions a pilot encounters in unique, but these professions have a consistent process to deal with each type of scenario. Trading should be no different. Trading भी बाकी अदर सेगमेंट से, बाकी अदर प्रोफेशन से ये भी डिफरेंट नहीं है। तो यहाँ पर भी आपके पास एक चेकलिस्ट, एक सिनेरियो, एक नेविगेशन सिस्टम होना ही चाहिए, मैंडेटरी है। एग्जीक्यूशन से पहले देखना होगा आपको कौन से मार्केट में काम करना है, ऑप्शंस में, फ्यूचर्स में, इक्विटीज़ में, फॉरेक्स में, एमसीएक्स में, क्रिप्टो में, आपको किस में ट्रेड करना है। एंट्रीज पुल बैक पर लेनी है, ब्रेकआउट पर लेनी है, क्रॉस ओवर पर लेनी है, कैसे एंट्री लेनी है, स्टॉप लॉसेज परसेंटेज से आपको स्टॉप लॉसेज लगाने हैं या ऑलवेज फ्रॉम मार्केट स्ट्रक्चर, मतलब टेक्निकली आप अपने स्टॉप लॉसेज लगाओगे, टारगेट कैसे लगाओगे, फिक्स्ड होंगे या फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉसेज होंगे। चेकलिस्ट, ये trading plan पूरा बनेगा। What does a trading plan give you? Allows you to operate under tested circumstances when you enter a trade based on a process you have used before. एक एक चीज को समझिएगा। When you enter a trade based on a process you have used before, जिस प्रोसेस को आपने पहले टेस्ट किया हुआ है उस प्रोसेस के अकॉर्डिंग आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो। You have a estimated probability of success and the potential size of your win based on a experience. समझ रहे हैं ना? It allows you to operate under tested circumstances when you enter a trade based on a process you have used before. You have a estimated probability of success and the potential size of your win based on a experience. A consistent process prevents you from jumping in and out of the market for different reason each time. जब भी हम लोग ट्रेड में एग्जिट कर रहे हैं या मान लीजिए एंट्री लेने के बाद में किसी भी रीज़न से हम लोग एग्जिट कर जा रहे हैं, फियर की वजह से टारगेट नहीं मिला है, लेकिन उससे पहले ही हमने अपने अपोजिट डायरेक्शन में कोई भी एक कैंडल देखी, भाग जाते हैं, निकल जाते हैं। थोड़ा सा ही प्रॉफिट हुआ, चलो चाहे यहाँ से एग्जिट कर देते हैं। Avoiding what would be erratic result. Next, operating with a trading plan helps you analyse your trading and find the cause of any problems. Trading plan के साथ अगर आप ऑपरेट कर रहे हो अपने ट्रेड्स को, तो किसी भी तरह की अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो उसको एनालाइज करने में ये हेल्प करेगा आपकी। When you adjust your trading and try new ideas, अपने प्लान्स में आप कुछ नई चीज़ें इंप्लीमेंट करना चाह रहे हो, नए आइडियाज़ को इंप्लीमेंट करना चाह रहे हो, you can compare performance before and after. आपके पास पहले का एक trading plan है, वो आपने बना के रख लिया, इससे आपको रिजल्ट्स इतने मिल रहे थे। अब इसके अंदर कोई चेंज आपको करना तो ये आपका सेकंड trading plan बना, इसके अंदर रिजल्ट्स क्या हैं? You can compare performance before and after your applied changes to see if there was a net improvement. In time of stress and heightened emotions, you can rely on your plan as a map. कभी भी हो सकता है आपके गुस्से की वजह से आप परेशान हो, इतना कंट्रोल नहीं है, बट ये मैप आपको स्थिर बनाए रखने में आपकी मदद करेगा। Sometimes we feel over confident. अब हमें हो गया कॉन्फिडेंस कि आज ये स्टॉक भागेगा, दो चार पाँच परसेंट दस परसेंट का मूव दिखाएगा ही दिखाएगा। Over confident, over confident and want to risk a lot. बहुत सारे रिस्क ले, ओवर कॉन्फिडेंस से ऐसा होता है ना, बहुत रिस्क ले लिया हमने। जनरली हम पाँच सौ रुपये का रिस्क लेते हैं, लेकिन उस दिन हमने ले लिया पूरे तीन हज़ार का रिस्क। ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से बड़ा रिस्क ले लिया, अपनी कैपेसिटी से हमने पाँच गुना ज़्यादा रिस्क ले लिया। मान लीजिए उसमें ऐसा चला गया ना, तो आपके पिछले पाँच से छः ट्रेड का पैसा चला जाएगा उसके अंदर, कर दिया नुकसान। इसमें ये प्लान मदद कर जाता है। Occasionally we are fearful and unsure if we should enter a trade. A trading plan can help you avoid over reaction. One of the most successful trader Tom Dante, इनको आप गूगल पर सर्च करना, काफ़ी अच्छी चीज़ें आपको इनसे सीखने को मिलेंगी। Describe starting his journey without a plan. I read various strategies and I began trading. Straight away I started losing money because I was just trying things out but with no real rhyme or reason. कोई रीज़न नहीं। To get consistent result you need a consistent decision making framework. This is the real holy grail. To get consistent result you need a consistent decision making framework. एक, एक फ्रेमवर्क आपके पास होना चाहिए, आपको उसी तरह से काम करना है। ये नहीं कि आज आपका पाँच सौ का रिस्क है, कल तीन सौ का हो गया, उसके बाद में दो हज़ार का कर दिया, फिर पाँच हज़ार का कर दिया, फिर हमने पचास रुपये का कर दिया, फिर डेढ़ सौ का कर दिया। कंसिस्टेंसी, trading करनी कैसे, एंट्री लेनी कैसे, Stock Selection करना किस तरह से है, मनी मैनेजमेंट के ऊपर किस तरह से पकड़ होनी चाहिए हमारी, हम स्मार्ट मनी के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं, price action पर काम कर रहे हैं, इंडिकेटर्स पर काम कर रहे हैं जो कि किसी काम के नहीं है, वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग आप काम कर रहे हो। एक, एक फ्रेमवर्क होना चाहिए, एक फ्रेमवर्क होना चाहिए and this is the real holy grail of trading. अब हम लोग देखते हैं trading के सिस्टम्स के बारे में। एक तो होता है discretionary versus systematic trading. Discretionary क्या होता है? Let's take an example of an entry rule for a discretionary trading strategy. When I see a reversal pattern on a four hour chart और हायर, आप फोर आवर या फोर आवर से ज़्यादा के टाइम फ्रेम पर आपने कोई रिवर्सल देखा, And price breaks and retest the most recent support और रेजिस्टेंस। आपके लेवल को ब्रेक किया, उसने रीटेस्ट कर लिया, एक लेवल बना, अपने एंट्री का पैटर्न अपना फाइंड किया, ब्रेकआउट हुआ, उसने अपना रीटेस्ट दिखा दिया। I will enter a trade. So this is subjective. One person may see strong reversal, हो सकता है हमें वो स्ट्रॉन्ग रिवर्सल दिखे, आप सोचो कि नहीं ये स्ट्रॉन्ग नहीं है क्योंकि हमें एक्सपेक्टेशंस इससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिवर्सल्स की थी। तो ये तो सब्जेक्टिव हो गया कि हम कुछ और सोच सकते हो और आप कुछ और सोच सकते हो। So one person may see strong reversal pattern and another may think it's too weak to be called a reversal. They may draw their support and resistance level in a different places etcetera. This is a discretionary trading rules because it is open to subjective interpretations. सिर्फ ऐसा ही नहीं है। अब मान लीजिए ये तो एक सिस्टम हो गया, आप देखोगे कि मार्केट में जो भी लोग काम कर रहे हैं, आपको ट्रेड, काफ़ी लोग ट्रेड कर रहे हैं ना, कोई भी रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो के ऊपर बात नहीं करेगा। एंट्री लो, इतना प्रॉफिट लेकर के निकल जाओ, कोई नहीं बोलेगा वन इस टू थ्री के लिए ही काम कर पाओगे आप, या वन इस टू टू के लिए ही काम करोगे तभी प्रॉफिटेबल हो। वन इस टू वन की trading just like a video game, उस वक्त के लिए आपको वो बहुत एंटरटेन कर देगा, मज़ा आ जाएगा। प्रॉफिट हो गया तो ठीक है, अदरवाइज लॉस अगर आप करोगे तो नेक्स्ट टाइम प्रॉफिट या लॉस के लिए अपने आप को रेडी करते हो। बट ओवरऑल वन इस टू वन के लिए अगर काम कर रहे हो तो ये सिर्फ और सिर्फ लॉस ही देगा। किसी ट्रेड के अंदर हमने अपनी एंट्री ली, वन इस टू वन मिला, ये, ये दूसरी बात है। हम वन इस टू वन के लिए ही काम कर रहे हैं, ये दूसरी बात है। हमारा कोई भी छोटा से छोटा भी ट्रेड वन इस टू थ्री से कम का नहीं होता, और ये मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है कि अगर मार्केट चली तो वन इस टू वन मिल गया, कई बार होता है कि वन इस टू फोर, वन इस टू फाइव मिल गया। Moral of the story, systematic way में काम करना। जब हम ये चीज़ें देख रहे हैं कि एक सिस्टम हमारे पास ऐसा होना चाहिए कि जो हमें रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो के बारे में भी बताए। आपको मार्केट से थोड़ा सा अवेयर रहना होगा, क्योंकि जिस तरह की चीज़ें पंच की जा रही है हम लोगों को स्टॉक मार्केट के अंदर काम करने के लिए, जैसे हमें दिखाया जा रहा है कि नहीं आप ऐसे ही काम करो, आप ऑप्शन से करो, आप ऑप्शन से करो, आप ऑप्शन से करो। जिस तरह से मार्केट में काम करने के लिए नए ट्रेडर्स को या फिर इवन पुराने ट्रेडर्स को उन्हें अप्रोच किया जा रहा है ना, ऑप्शंस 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 करो। मालूम नहीं है कैसे किया जाए, क्योंकि करते तो सब लास्ट में लॉस ही है, लेकिन फिर भी रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो के ऊपर कोई बातचीत नहीं, कोई लॉस हो निकल जाओ, कितना लॉस हो निकल जाओ, या कितना प्रॉफिट हो तो निकल जाओ, लास्ट में आपको बचाएगा तो रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो ही वही मजबूत नहीं है। आप दुनिया भर की trading plan हम आपको बता दें, हम आपको डिस्क्रिशनरी, सिस्टमेटिक, ये वो पोजिशनल और सारी चीज़ें हम आपको टेक्निकली सब कुछ बता दें। आर आर के बारे में डिस्कशन ही नहीं, सारी चीज़ें चूल्हे में जाएंगी, मिट्टी है, एक पैसे का काम नहीं करेंगे वो सारी चीज़ें आपके लिए। अब देखिए systematic trade, let's look at this entry rule. When the nine E M A exponential E M A exponential moving average crosses the twenty, uh, twenty-one E M A from below, I will enter long immediately after the next candle close above the twenty-one E M A. That's a systematic. दो E M A आपस में क्रॉस की, जैसे क्लोजिंग को कोई एंट्री ले रही तो वो तो हमारा हो चाहे और चाहे तो आपका हो, यहाँ पर तो पर्सनली कुछ नहीं है, कि आप कुछ और सोच रहे हो और हम कुछ और सोच रहे हैं। जिस तरह से डिस्क्रिशनरी में था, सिस्टमेटिक में तो ऐसा नहीं, आप भी एंट्री ले लोगे, हम भी एंट्री ले लेंगे। तो two people following the rule will make identical trade entries. बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटीज़ है, ज़रूरी नहीं कि हम भी उसी जगह पर लें, लेकिन बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि दोनों लोगों की एंट्रीज सेम हो जाएंगी। इतनी सारी चीज़ें हो गई। अब डिस्क्रिशनरी एंड सिस्टमेटिक, आपको कौन सा सिस्टम यूज़ करना है ये आप खुद से तय करोगे। अब बात करते हैं जर्नल और रिकॉर्ड मेंटेनेंस की। If you have a problem और want to improve, you need to record to check. आपके पास एक रिकॉर्ड होना चाहिए इन फ्यूचर उसे कंपेयर करने के लिए, चेक करने के लिए, उसमें सुधार करने के लिए, कौन सी चीज़ उसमें ऐड करनी है, कौन सी रिमूव करनी है, जानने के लिए। You can use a home made journal. ज़रूरी नहीं है कि आप एक प्रोफेशनल जर्नल खरीदो ही खरीदो, उसके ऊपर पैसा इन्वेस्ट करो। छोटे छोटे जितने भी साधन आपके पास उपलब्ध है ना, उन्हीं से जर्नल मेंटेन करो। जब मार्केट से पैसा आने लग जाए तब आप जाओ एक बड़ा इन्वेस्ट करो। Online trading journal, but online trading journal are also available, तरह तरह की वेबसाइट्स हैं, आपको वहाँ से मिल जाएगा। मेटा ट्रेडर हो गया या सी ट्रेडर हो गया, जितने भी फॉरेक्स ट्रेडर हैं, इन सब में क्या है, डायरेक्टली आपके जितने भी डाटा है वो सब रिकॉर्ड करके रखो। Don't just record your trades but also analyse them afterwards to see what you did right और what you could have done better. क्या आपने सही किया है और क्या चीज़ें ऐसी हैं जो और बेहतर हो सकती हैं, इसको एनालाइज करो। trading plan जो यहाँ पर हमने लिख रखा है, डेवलप योर trading plan, अभी इसको समझाने की ज़रूरत तो है नहीं, सारी चीज़ें आपके सामने, इसको देखो। अभी जितनी भी बातें हमने की हैं ये सिर्फ एक तरह का लेक्चर है, आप इसको ध्यान दोगे। कोशिश करो कि ऐसे सेगमेंट में काम करो जहां पर लॉट्स में काम नहीं हो रहा, जहां पर क्वांटिटीज आपके अंडर कंट्रोल है, आपके हाथ में है। ऐसे सेगमेंट में काम करो, आप कम पैसे में बहुत कुछ बहुत अच्छा सीखोगे। जितना हो सके एफ एन ओ से दूर रहो, जितना हो सके एफ एन ओ से दूर रहो। कोई कितना भी अगर आपको फोर्स कर रहा है या बहुत आसान है ये वो चीज़ें दिखा करके देखो कितना ईजी है, कितना, कोशिश करो दूर रहो, सिवाय बर्बादी के कुछ नहीं है एफ एन ओ के अंदर। एक प्रोसेस में आओ, मैनेजमेंट बनाओ, प्रोफेशनल वे में काम करो। धीरे धीरे आप करोगे, आपके हाथ में जो चीज़ें आप चाह रहे हो ना उससे ज़्यादा मार्केट आपको देगी, लेकिन प्रोसेस में आकर के काम करो। किसी भी तरह का लालच, किसी भी तरह का कोई ग्रीड नहीं होना चाहिए। आई होप कि जो भी बातें अभी हमने बताई आपको समझ में आई होंगी, कुछ ना कुछ इससे आपके आने वाले काम में इम्प्रूवमेंट होगा। Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। Thanks and we'll meet again.